दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं Rajasthan eligibility examination for teachers. जी हाँ स्टूडेंट्स, रीट के बारे में। तो जो भी विद्यार्थी रीट की तैयारी कर रहे थे तो स्टूडेंट्स उनके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं 18 अप्रैल से। जी हाँ स्टूडेंट्स, और आपकी लास्ट डेट है जो है 18 मई। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं रीट के फॉर्म भरने के लिए वो बिल्कुल इसको ट्राई कर सकते हैं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स लेवल वन में स्टूडेंट्स आपको पाँच सौ पचास रुपए लगेंगे, लेवल टू के लिए स्टूडेंट्स आपको पाँच सौ पचास रुपए लगेंगे। यदि आप दोनों का पेपर देते हैं तो आपको साढ़े सात सौ रुपए लगेंगे। तो स्टूडेंट्स ये ऑफिशियल आप देख सकते हैं राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट। तो स्टूडेंट्स जो भी इसके लिए एलिजिबल हैं बिल्कुल ट्राई कीजिएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स नंबर ऑफ वैकेंसी जो है स्टूडेंट्स लगभग पैंतालीस हजार से भी ज्यादा पोस्ट यहां पर आपको देखने को मिलेंगी। दिनांक जो है 18 अप्रैल से फॉर्म भराए जाएंगे स्टूडेंट्स, जो आपके 18 मई तक चलेंगे रात्रि 12 बजे तक। तो स्टूडेंट्स यदि आप इसमें कोई करेक्शन कराना चाहते हैं तो आप करेक्शन भी करवा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपका जो पेपर है स्टूडेंट्स वो है 23 जुलाई या 24 जुलाई, दो डेट पर स्टूडेंट्स अलग-अलग डेट पर यहाँ पर आपका पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। पहली पाली में स्टूडेंट्स जो आपका पेपर होगा वो सुबह 10 बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक होगा, और सेकंड पाली में स्टूडेंट्स आपका जो पेपर 3 बजे से साढ़े पांच बजे का स्टूडेंट्स ढाई घंटे का स्टूडेंट्स इसमें आपका पेपर होगा। तो यदि स्टूडेंट्स आप लेवल वन की यदि हम बात करेंगे तो लेवल वन और लेवल टू की सूचना आपको अलग-अलग दी, दे दी जाएगी। स्टूडेंट्स यदि आप इसमें कोई अपडेट कराना चाहते हैं तो दो सौ रुपये स्टूडेंट्स इसमें अपडेट चार्ज लगेगा। यदि स्टूडेंट्स यदि हम बात करेंगे लेवल वन की तो स्टूडेंट्स लेवल वन मतलब आपका यहाँ पर वर्ग तीन माना जाता है, लेवल टू मतलब स्टूडेंट्स यहाँ पर वर्ग दो माना जाएगा। तो वर्ग तीन के लिए स्टूडेंट्स आपका डीएड होना जरूरी है और वर्ग दो के लिए स्टूडेंट्स आपका बीएड मांगा गया है, याद रखिएगा। तो जो भी विद्यार्थी इसके लिए एलिजिबल हैं आप इसके फॉर्म जरूर भर सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स यदि हम बात करेंगे कि इसमें और क्या-क्या चाहिए हमें, तो स्टूडेंट्स अदर स्टेट वाले बच्चे भी इसको दे सकते हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, अदर स्टेट के बच्चे भी इसे दे सकते हैं। प्रथम स्तर स्टूडेंट्स आपका जो होगा वो डेढ़ सौ नंबर का होगा, ढाई घंटे का पेपर होगा। पर आप बाल विकास सेलेक्ट कर सकते हैं, आपकी मेन भाषा हिंदी है तो आप हिंदी ले सकते हैं। सेकंड भाषा स्टूडेंट्स या तो हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू कुछ भी आप ले सकते हैं। फिर आपका जो मैथ्स होगा और स्टूडेंट्स पर्यावरण अध्ययन। टोटल स्टूडेंट्स आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, डेढ़ सौ नंबर के होंगे, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा, याद रखिएगा स्टूडेंट्स आपका। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपका पेपर आपसे पूछा जाएगा। वर्ग तीन के लिए तो स्टूडेंट्स वर्ग दो के लिए भी यहाँ पर आपको दिया बाल विकास, बाल विकास आएगा, हिंदी, इंग्लिश, गणित यहाँ पर पेपर में पूछा जाएगा स्टूडेंट्स, सामाजिक अध्ययन भी साथ में होगा। और स्टूडेंट्स आपका कोई एक विषय जो आपको सिलेक्ट करना है एक्स्ट्रा वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये आपकी रीट की इंफॉर्मेशन थी, जो भी स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल हैं बिल्कुल आप भर सकते हैं। पेपर स्टूडेंट्स आपके जो है वो तेईस चौबीस जुलाई को पेपर होने की संभावना है। तो यदि आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जा सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने स्टूडेंट्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट वैकेंसी हम आप तक पहुंचाते हैं। तो मिलेंगे ऐसी अपडेट के साथ में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching this video, have a nice day.